हेलो टू ऑल, आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल Dream Tech पे। तो क्या आप लोग भी अपने मोबाइल को as a web camera use करना चाहते हैं? देखिए, मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कुछ लोगों के पास लैपटॉप या कंप्यूटर होता है, लेकिन उनके लैपटॉप या कंप्यूटर में वेब कैमरा नहीं होता है। तो ऐसे में अगर आप वेब कैमरा खरीदने जाइएगा तो आपको दो से तीन हज़ार रुपये लग जाएगा, या फिर किन्हीं लोगों के लैपटॉप या कंप्यूटर में वेब कैमरा होता है लेकिन उसकी क्वालिटी जो है, वीडियो क्वालिटी उस कैमरा की उतनी अच्छी नहीं होती है। लेकिन अभी क्या है, ऑनलाइन के टाइम में आप लोगों को, जैसे कुछ लोग ऑनलाइन क्लास करते होंगे, कुछ लोग ऑनलाइन टीचिंग करते होंगे और कुछ लोग ऑनलाइन मीटिंग करते होंगे, तो ऐसे में वीडियो क्वालिटी बहुत ही मैटर करता है। तो आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने मोबाइल को कैसे as a web camera use कर सकते हैं अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में, ठीक है। तो ये सारा कुछ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ और एक अच्छा वीडियो क्वालिटी आप पा सकते हैं ताकि सामने वाला वो वीडियो क्वालिटी देखकर अच्छा खासा इम्प्रेस हो जाए, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को आप लोग शुरू से अंत तक देखिए। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करके इसे शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पे इस तरह का टेक्निकल वीडियो डालता रहता हूँ जिसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ और सारा कुछ मैं बताता हूँ कि कैसे आप लोग अपने मोबाइल के कैमरा को as a web camera use कर सकते हैं अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के लिए। तो देखिए, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहूँगा कि इसमें नेट का ज़रूरत होता है, यानी आपके मोबाइल में भी इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए और आपके लैपटॉप और कंप्यूटर में भी इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, क्योंकि ये जो कैमरा कनेक्ट होता है एज ए वेब कैमरा, ये वाईफाई के थ्रू होता है। तो ये आपके मोबाइल में भी इंटरनेट कनेक्शन ऑन होना चाहिए और आपके लैपटॉप में भी होना चाहिए, तभी ये कैमरा कनेक्ट हो पाएगा, ठीक है। तो देखिए, आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है, ठीक है। और प्ले स्टोर में आपको एक ऐप यहाँ से इंस्टॉल करना है। मैं इस ऐप का नाम बता रहा हूँ I R I U N, Iriun, ठीक है। वैसे इस ऐप का लिंक मैंने अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो वहाँ से भी आप इस ऐप को डायरेक्ट टच करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो देखिए, यही है, इसका आइकन बिल्कुल इसी तरह है, ठीक है। और ये ऐप है, ठीक है। तो चूँकि मैंने इंस्टॉल कर लिया इसलिए मेरा यहाँ ओपन लिखा हुआ रहा, आप लोगों का यहाँ पे इंस्टॉल लिखा हुआ होगा, तो आप लोग यहाँ से इंस्टॉल पर टच करके इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। और ये जब इंस्टॉल कर लीजिएगा तो सेम ऐप आपको अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में इंस्टॉल करना होगा, ठीक है। तो लैपटॉप या कंप्यूटर में आपको देखिए क्या कैसे करना होगा वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए, आपको अपने अब लैपटॉप या कंप्यूटर में क्या करना है, इसी ऐप को आपको इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्रोम ब्राउज़र में आप लिखिएगा same I R O I R I U N, Iriun webcam, ठीक है। ये लिख करके आप सर्च कर दीजिएगा और सर्च करने के बाद ऐसा कुछ रिजल्ट आएगा। तो सबसे ऊपर वाला ये देखिए इसका वेबसाइट रहेगा और H T T P Iriun dot com. वैसे इसका भी लिंक मैं आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है मैंने, तो वहाँ से भी आप डायरेक्ट टच करके, सॉरी क्लिक करके आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए कुछ इस तरह से आपके सामने आएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए वेबकैम फॉर विंडोज, तो ये इस पर आपको क्या करना है, क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो डाउनलोड करने के बाद ये देखिए जैसे कि नीचे डाउनलोड हो चुका है, ये डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। डाउनलोड होने के बाद इसे आपको इंस्टॉल कर लेना, मैंने इंस्टॉल कर लिया है तो आपको ये इंस्टॉल कर लेना। जैसे कि देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए मैंने इंस्टॉल कर लिया है, इसका यहाँ पे आइकन है। अब आपको करना क्या है, अब आपको अपने इस लैपटॉप में या कंप्यूटर में इसे डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है। जब ये इंस्टॉल हो जाएगा तो जब इसे ओपन कीजिएगा तो इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से आएगा। फिर आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में भी इसी ऐप को जो आपने इंस्टॉल किया है इसी ऐप को ओपन कर लेना। जैसे कि मैं यहीं से डायरेक्ट ओपन कर रहा हूँ तो इसका आइकन भी बन जाएगा आपके मोबाइल में, ठीक है। तो इसे ओपन कर लेना। यहाँ पे देख पा रहे हैं ये कुछ इस तरह से ओपन होकर के आएगा। फिर नीचे में आपको कंटिन्यू देखने को मिलेगा, तो उस कंटिन्यू पे आपको क्या कर देना है, टच कर देना है। तो जैसे यहाँ पे कंटिन्यू पे टच कीजिएगा, यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से लिखा हुआ आएगा, ठीक है। यानी कि इसको आप यूएसबी से भी कनेक्ट कर सकते हैं, अगर यूएसबी डिबगिंग इनेबल करते हैं तब। ये देखिए थोड़ी देर आपको वेट करना है, फिर आपको यहाँ पे देखिए आपका फ़ोन का कैमरा यहाँ पे काम करना शुरू हो गया। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, अपना फ़ोन, अपने फ़ोन से मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पे लैपटॉप में सारा कुछ दिख रहा है, मेरा एज ए वेबकैम यूज हो रहा है। तो जैसे कि देख पा रहे होंगे अभी ये एज ए वेबकैम यूज हो गया है, ठीक है। अभी मैं अपने मोबाइल के कैमरा से मैं आपको अपना पिक्चर दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। और चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि आप ऑनलाइन जूम पे आप अपने मोबाइल को कैसे as a web camera use कर सकते हैं अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के कैमरा के जगह, ठीक है। देखिए मैंने जूम को यहाँ पे ओपन कर दिया है। अब चलिए यहाँ से न्यू मीटिंग मैं ओपन कर लेता हूँ। तो जैसा कि देख पा रहे होंगे अभी ये मेरा लैपटॉप का कैमरा से ये रिकॉर्डिंग हो रहा है, मेरा फेस दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये देखिए लैपटॉप का कैमरा का कैसा क्वालिटी है। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ अपना ये मोबाइल का जो मैंने वेब कैमरा यूज किया था, ठीक है, आयरन वाला ऐप से, तो वो दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे आपको आना पड़ेगा, उसके लिए करने के लिए ये वीडियो वाले में आना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ से वीडियो वाले में आने के बाद यहाँ पे देखिए यहीं पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्विच करने का कैमरा का, और अगर यहाँ नहीं मिलेगा तो आपको वीडियो सेटिंग में जाना होगा, ठीक है। वीडियो सेटिंग से भी आप जा सकते हैं, जैसे कि मैं दिखा देता हूँ। ये वीडियो सेटिंग जब कीजिएगा तो यहाँ से आपको यहाँ पे देखिए दोनों कैमरा मिल जाएगा, Iriun web camera and HP, चूँकि मेरा लैपटॉप का है तो वो दिख रहा है, तो यहाँ से भी आप स्विच कर सकते हैं। ये तो देख पा रहे होंगे अभी ये जो कैमरा क्वालिटी दिख रहा होगा आपको, तो ये मेरा मोबाइल का ये जो मैंने वेब कैमरा जो यूज किया है तो उसका आपको क्वालिटी दिख रहा होगा। तो देखिए इसका क्वालिटी कितना अच्छा है, ठीक है, इसका क्वालिटी कितना अच्छा है, और वो मेरा एचपी का जो दिख रहा था वो उसका क्वालिटी और इसके क्वालिटी में कितना डिफरेंस है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार अपने Laptop के क्वालिटी को। ठीक है, फिर से मैं अपने लैपटॉप के कैमरा को क्वालिटी को ऑन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए लैपटॉप का कैमरा क्वालिटी किस तरह है, तो देखिए इसका क्वालिटी कितना अच्छा है, देख पा रहे होंगे। ठीक है, तो ये इस तरह से आप अपने मोबाइल को as a web camera use कर सकते हैं और अच्छा खासा वीडियो क्वालिटी पा सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, सारा कुछ समझ में आ गया होगा। अगर इसके बाद भी आप लोगों का कोई क्वेश्चन है, कोई क्वारी है, तो आप लोग इस वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूँगा। तो इस वीडियो में यही सारा कुछ था, मिलते हैं फिर किसी और नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you for watching this video, thank.